दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो suchna sahayak की भर्ती बहुत ही जल्द आने वाली है, तो चलो स्टार्ट करते हैं suchna sahayak bharti से related most important MCQ series computer science के। आज की अपने जो क्लास रहने वाली है 39 सेशन से जुड़ते रहिए और चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसी चैनल पे मिलने वाला है। तो चलो सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन संख्या 1 से 25। निम्न में से इनपुट डिवाइस नहीं है। देखिए इनपुट डिवाइस का मतलब होता है जो इंफॉर्मेशन जो अंदर जाती है तो उसे क्या कहा जाता है, इनपुट डिवाइस कहा जाता है। तो यहाँ पे देखते हैं मॉनिटर, मॉनिटर से डिस्प्ले बाहर आता है, ये आउटपुट डिवाइस। जॉयस्टिक गेम खेलने के लिए यूज किया जाता है input device. Magnetic tape storage device होता है, मैग्नेटिक टेप स्टोरेज डिवाइस। तो इसने पूछा यहाँ पे इनपुट डिवाइस जो नहीं है वो बताना है यहाँ पे। तो यहाँ पे पता चलता है हमको कि यहाँ पे मॉनिटर जो होता है क्या होता है, आउटपुट डिवाइस होता है, क्योंकि मैग्नेटिक टेप ये स्टोरेज डिवाइस में इनपुट डिवाइस हो गया। मैग्नेटिक डिस्क ये भी इनपुट डिवाइस है क्योंकि इसके अंदर सब में डेटा क्या होता है, स्टोर होता है। किसी प्रोग्राम की गलतियां पकड़ने की क्रिया को क्या कहा जाता है, मतलब गलतियां पकड़ने की प्रक्रिया को जो कहा जाता है डीबग कहा जाता है। क्या कहा जाता है, डीबग। आठ लगातार बीटों की सीरीज को क्या कहा जाता है, आठ लगातार जो बीटों की सीरीज को क्या कहा जाता है, तो बताइए जल्द से, इसको कहा जाता है बाइट्स। क्या कहा जाता है, बाइट कहा जाता है। इनमें से कौन सी यूनिट स्टोरेज मापने के उपयोग में लाया जाता है, तो यहाँ पे आपको यूनिट बतानी है स्टोरेज मापने के लिए। तो यहाँ पे आपको पता रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वो है यहाँ पे कौन सा, टीबी। टीबी का मतलब होता है टेराबाइट, एमजी, एलबी और सी एच जेड, ये कुछ नहीं होता है। जैसे केबी है ये भी स्टोरेज के लिए आता है, एमबी भी स्टोरेज में आता है, जीबी भी स्टोरेज में आता है, इसी तरीके से टीबी। लोकल एरिया नेटवर्क मतलब लैन में प्रयोग नहीं किया जाता है, लैन में जो प्रयोग नहीं किया जाता है वो बताना है। तो लोकल एरिया नेटवर्क जो यूज होता है ये कहाँ पे होता है, ये होता है बिल्डिंग में, कोई भी कैंपस में, मतलब स्मॉल नेटवर्क होता है, ये कहीं पे भी यूज हो जाता है। तो बताइए फिफ्थ का सही आंसर क्या रहेगा। तो यहाँ पे लैन में प्रयोग नहीं किया जाता, देखो मॉडम का प्रयोग होता है, लैन में प्रिंटर है, इनमें से कोई नहीं, या फिर केबल का। तो ध्यान रखें लैन में लोकल एरिया नेटवर्क में प्रिंटर का प्रयोग नहीं किया जाता। लोकल एरिया नेटवर्क थ्रू आप प्रिंटर को शेयर कर सकते हैं, इसका प्रयोग नहीं कर सकते। तो इसका मतलब सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे, फाइव का बी। किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट करता है, मतलब एक समय में एक अक्षर प्रिंट करने वाले प्रिंटर का जो नाम है वो क्या है, वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। कौन सा प्रिंटर है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। ये जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है कौन सा प्रिंटर होता है, ये होता है इंपैक्ट प्रिंटर। कौन सा प्रिंटर होता है, इंपैक्ट प्रिंटर। प्लॉटर जो होता है वेक्टर ग्राफिक्स, मतलब प्लॉटर जो होता है वेक्टर ग्राफिक्स, मतलब हाई क्वालिटी में बड़े-बड़े पोस्टर प्रिंट करवाने के लिए किसका यूज किया जाता है, प्लॉटर का। लेजर प्रिंटर जो होता है ये कौन सा प्रिंटर होता है, ये नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है, बिल्कुल भी आवाज नहीं करने वाला प्रिंटर कौन सा है, वो है लेजर प्रिंटर। ईमेल भेजने के लिए स्पेशल प्रोटोकॉल कौन सा है? ईमेल भेजने के लिए स्पेशल जो प्रोटोकॉल जो होता है वो कौन सा है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो एस एम टी पी भी होता है, simple mail transfer protocol, P O P post office protocol, फिर आता है next M I M E multimedia. तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा, वो रहेगा डी। प्रॉप पी रोम किसका संक्षिप्त रूप है? इसकी फुल फॉर्म होगी प्रोग्रामेबल रैंडम ओनली मेमोरी। नहीं, गलत, रैंडम नहीं होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। तो प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, सही आंसर डी। कंप्यूटर के प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा इनमें से कौन सी है? सर्वप्रथम जो भाषा है, लैंग्वेज है, वो कौन सी है? वो है फोरट्रान, फॉर्मूला ट्रांसलेटर, सही आंसर डी। फ्लैश मेमोरी के बारे में आपको निम्नलिखित में से जो सही कथन है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो फ्लैश मेमोरी जो होती है किस किस में यूज होती है वो ध्यान रखें। यह एक डिजिटल कैमरा है जो लैपटॉप आदि युक्तियों में सूचना संग्रहण मतलब इंफॉर्मेशन इकट्ठी करने के लिए प्रयुक्त होता है, सही आंसर डी। रिज्यूम बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? रिज्यूम बनाना हो, बायोडाटा बनाना हो, सीवी बनाना हो तो किस तरीके के सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है? वो है एम एस वर्ड और पेज मेकर, सही आंसर ए। एक कंप्यूटर अपनी सभी गणितीय और तार्किक गणनाएं करता है। गणितीय और तार्किक गणनाएं जो करता है ये कंप्यूटर कैसे करता है यहाँ पे, तो कंप्यूटर जो गणनाएं जो करता है ये कैसे करता है, तो यहाँ पे ध्यान रखें सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट, मतलब सही आंसर सी। कंप्यूटर आधारित सूचना तंत्र में किस प्रकार का सर्वाधिक हार्डवेयर इनपुट फेज में प्रयोग किया जाता है? तो सर्वाधिक हार्डवेयर इंटरफेस के रूप में जो प्रयोग किया जाता है वो है कीबोर्ड ए। डीओएस का फुल फॉर्म क्या होगा? डीओएस का जो पूरा नाम है वो आपको यहाँ पे बताना है, वो है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर का वो भाग जिसे छू नहीं सकता, छू नहीं सकता किसे? प्रिंटर, सॉफ्टवेयर, स्कैनर या हार्डवेयर? सॉफ्टवेयर को छू नहीं सकता। हाल ही में पता लगाई गई कंप्यूटर बग मतलब सेल शॉक कंप्यूटर किस प्रकार के साथ संबंधित है? तो यहाँ पे ये जो संबंधित है वो है बेस मतलब लिनक्स से संबंधित, सी। किस प्रकार का डिवाइस कीबोर्ड है? तो कीबोर्ड जो होता है ये एक इनपुट यूनिट होती है। डीओएस का उपयोग क्यों किया जाता है? तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका जो उपयोग है यूजर तथा कंप्यूटर के बीच संबंध स्थापित करना, इनपुट तथा आउटपुट कार्य को नियंत्रित करना या उपरोक्त दोनों, मतलब यहाँ पे सही आंसर होगा डी, मतलब उपरोक्त जो दोनों कथन दे रखे ए एंड सी वो यहाँ पे आंसर होंगे। मेमोरी में स्टोरेज डिजिटल इमेज बनाने के लिए हस्तलिखित टेक्स्ट को पढ़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? मतलब जो हाथ से लिखे हुए टेक्स्ट को पढ़ने के लिए जो यूज किया जाता है वो किसका यूज किया जाता है? स्कैनर का यूज किया जाता है, सही आंसर ए।
पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की प्रमुख विशेषता निम्न में से कौन सी है? मतलब पांचवी पीढ़ी में जो कंप्यूटर की जो विशेषता है वो कौन सी है? वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, मतलब कृत्रिम बुद्धि। सही आंसर ए। नेटवर्क के अंतर्गत की जा सकती है। नेटवर्क के अंतर्गत क्या कर सकते हैं? नेटवर्क के अंदर डेटा की साझेदारी, मतलब डेटा को शेयर करना, सॉफ्टवेयर को शेयर करना, विभिन्न डिवाइस संसाधनों की जानकारी, मतलब उपरोक्त सभी। सही आंसर होगा डी। हार्ड डिस्क एवं डिस्केटी है, तो हार्ड डिस्क और डिस्केटी क्या है? ये डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज डिवाइस है। सही आंसर ए। फेसबुक, ट्विटर जैसी साइटें उदाहरण है, तो ये जो उदाहरण है वो है सोशल मीडिया के एग्जाम्पल। डेस्कटॉप में कोई नया फोल्डर बनाने के लिए क्या आदेश दिया जाता है? तो ये आदेश दिया जाता है न्यू फोल्डर के थ्रू। सही आंसर डी। किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रैक में एक अक्षर प्रिंट होता है, वो प्रिंटर कौन सा है? वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। सही आंसर डी। तो दोस्तों आज की कंप्यूटर सेशन की क्लास हम यहीं एंड करते हैं। तो दोस्तों चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.